इस तरह की Instagram Reel बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक application की जुरूद पढ़ेगी which is VN जिसमें आप वीडियो को edit करने वाले हो लेकिन उसके पहले आपको इस वीडियो का यहां से screenshot लेना होगा ताकि आप इस जगा पे अपनी photo को paste कर पाओ इसका सारा process कैसे रहेगा चली चलते हैं सबसे पहले तो आपको इस वीडियो को open करना होगा जिसका link मैंने description में दे रखा है description में आपको telegram channel देखने को मिलेगा आपको telegram channel को join करना है and then आप इस वीडियो को download कर पाओगे आपको इस वीडियो को play करना है just और यहां पर upload image के उपर क्लिक करना होगा and पहुंचाओगे आप gallery में अपनी photo को यहां से select करना होगा जिसका आपने screenshot लिया अभी अभी अब आपको इस photo में जो subject है इसको remove करना होगा easily आपको brush tab करना होगा यहां पे इस बंदे के उपर आपको click करना होगा erase के उपर जो भी पार्ट बचा है आपको फिर से इसको erase करना होगा and अब आप देख सकते हो आपका subject easily remove हो चुका है अब आपको download के उपर click करना होगा और यह आपका photo download हो चुका है अब आपको यहां पे search करना होगा background remover and first link के उपर click करना होगा और यहां पे आपको अपनी खुद की image को paste करना होगा यह रही and आप देखोगे कि आपकी photo की background remove हो चुकी है आपको click करना होगा download के उपर और यह png आपकी gallery में save हो चुका है अब आपको करना कुछ भी नहीं है इसके बाद आपको pixart application को open करना होगा and then click करना होगा plus full icon के उपर and then add it a photo और यहां पे आपको सबसे पहले उस background को click करना होगा and then यहां से आपको add photo करना होगा और अपना subject यहां पे लेकर आना होगा जिसकी आपने background remove करी and इसको adjust करना होगा according to photo कुछ इस तरीके से यहां से आपको इस photo को easily save कर लेना होगा Pixar application का काम खतम हो चुका है अब आपको चलेना होगा VN application में और इसमें आपको उसी वीडियो को upload कर लेना होगा जो आपने Pixar application में photo को edit किया उसको यहां पे easily लेकर आयाना होगा यहां पे यह रही photo अब यह photo आपकी VN application में आ चुकी है अब आपको यहां पे फिल के उपर क्लिक करना होगा और आप देख सकते हो यह photo आपकी फिटा हो चुकी है आपकी स्क्रीन में और आपको यहां पे एक option देखने को मिलेगा इसी के उपर क्लिक करना होगा and then click कर लो radial के उपर अब यहाँ पर आपको द्यान से समझेना होगा आपको यहाँ से circle को increase करना होगा and अपने subject के center में रखकर आपको इसकी feather को थोड़ा सा increase कर लेना होगा ताकि पूरा realistic लगे इतना सभूश करने के बाद आपको यहाँ से tick कर लेना होगा अब आपको इसकी layer को increase कर देना होगा अब यहाँ पर आपको अपनी photo की key framing करनी होगी आपको first key frame यहाँ पर रखना है अब दीरी दीरे आपको अपनी clip को slide करना है and अपनी photo को भी इसकी according set करते जाना है और यहाँ पर आपको अपनी clip को यहाँ से split कर लेना होगा और आगे वाला पार्ट ये delete कर लेना होगा अब आपको इस वीडियो को save कर लेना होगा अब आपको इस वीडियो का result दिखाते हैं तो इस तरह से आपकी ये वीडियो तयार हो जाती है वीडियो वर है बोलती है तो एक लाइक कर दीजी चैनल पर नहीं है तो फिर सब्सक्राइब कर दीजिए ओके वाई